नमस्कार दोस्तों समाधान यूटूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है दोस्तों आज के वीडियो में जानेंगे कि तेजपत्ते के क्या फायदे हैं तो घर पर रोज एक तेजपत्ता जलाएं और क्या होता है देखें 10 मिनट बाद तेजपत्ता जलाने से गजब के फायदे होते हैं और आप भी जानिये और रोजाना जलाईए दोस्तों अगर आप भी खाने में तेजपत्ते का तरका लगाती हैं तो मुबारक हो पर यह तेजपत्ता आपके खाने के स्वाद को बढ़ाने के इलावा आपके घर के बातावरण को भी सुद्ध रख सकता है इसके लिए आपको इसे खाने की जरूरत नहीं है बलकि आपको इन पत्तों को रोजाना जलाना होगा वो भी घर के अंदर तेशपत्ता जलाने से हमारे घर में कई बदलाब आते हैं सकारात्मत्ता का विस्तार होता है और कई विबारियों से भी निजात मिलती है तो जोस्तो आईए जानते हैं कुछ ऐसे ही और फाइदे तो तेशपत्ता जलाने का पहला फाइदा है कि यह चिन्ता और थकान को कम करता है घर के अंदर तेजपत्ता जलाने से चिन्ता सूजी हुई नसे जोरो का दर्द और वाइरल इंफेक्शन आदिक खत्म होते हैं तो इसलिए तेजपत्ता एक जरूर घर में जलाएं अब आईए जानते हैं तेजपत्ता जलाने का दूसरा फाइदा आसपास के माहोल को करे खुसमिजाज तो दोस्तों तेजपत्ते का धुमा जो है आसपास के माहोल को खुसमिजाज कर देता है तेजपत्ता को जलाने से निकलने वाला धुआ आपके आसपास के बातवरण को कुछ इस तरह से बदल देगा कि आपका और आपके आसपास के लोगों का बेवार कुछ मिजाज हो जाएगा है ना रोचक बात तो जरूर एक तेजपत्ता घर में जलाए अब जानते हैं तेजपत्ता जलाने के तीसरे फाइदे के बारे में स्वास लेने में होती है आसानी तो दोस्तों कैसे स्वास लेने में आसानी होती है जानते हैं इस बारे में आजकल प्रोदूसन हर जगह है ऐसे में घर के बातावरण को सुद्ध रखना बहुत जरूरी है इसलिए घर में एक बार तेजपत्ता जरूर जलाएं और तेजपत्ते में मेरी सीन और यूजे नाल जैसे तत्व पाए जाते हैं जो बलगम को हटाते हैं और फेफरो में कफ जमा नहीं होने देते हैं इससे स्वास लेने में हमें आसानी होती है और कफ की सिकायत भी दूर हो जाती है तो दोस्तों यह था तेजपत्ते के बारे में वीडियो आपको अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत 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 बहुत